नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। 2024 सफाई कर्मचारी की बड़ी भर्ती निकल कर आ गई है। योग्यता 10वीं पास रखा गया है। ऑल ओवर इंडिया के लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। 2024 में अगर आपको भी सफाई कर्मचारी की नौकरी चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए है। यहाँ पे दोस्तों बड़ा मौका निकल कर आ गया, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। केवल योग्यता 10वीं पास रखा गया है, तो किस तरीके से आपको इसके लिए आवेदन करना है पूरी जानकारी देंगे। वैकेंसी की डिटेल आपको कैसे यहाँ पे देखना है उसकी भी जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाला है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ आपको जानकारी देंगे, 100% रियल है। तो वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी की अपडेट पाने के लिए। आप किस राज्य से वीडियो देख रहे हैं वो भी नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि आपके राज्य की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी का अपडेट सबसे पहले आपके पास पहुंचता रहे। मेरे पास काफ़ी सारे लोगों को कमेंट आता है, देखिए सभी वीडियो में कमेंट लोगों को अब आने लगा है कि सर मुझे गवर्नमेंट नौकरी चाहिए। बहुत सारे लोग देखिए पंजाब, बहुत सारे लोग राजस्थान, बहुत सारे लोग बिहार, बहुत सारे लोग पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, अलग अलग राज्यों से लोगों को कमेंट आता है। तो आप भी नीचे कमेंट किया करिए, कौन से विभाग में आपको नौकरी चाहिए वो भी लिखा करिए। अगर आप कमेंट ही नहीं करेंगे, सर्च नहीं करेंगे तो आपको नौकरी कैसे मिलेगी। इतना आसान नौकरी पाना 2024 में नहीं है, तो आपको देखिए थोड़ा मेहनत तो करना पड़ेगा। देखिए इंटरटेनमेंट का वीडियो तो बहुत लोग देखते हैं, अगर आपको गाना या फिर मूवी देखना रहेगा तो आपके पास बहुत समय है, लेकिन अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो पूरा वीडियो देखिएगा, स्किप मत करिए। आपकी देखिए लाइफ की बात है, क्योंकि यहाँ से आपको नौकरी मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, चलिए आपको पूरी जानकारी यहाँ पे दे देते हैं किस तरीके से आपको इसके लिए वैकेंसी के लिए आवेदन करना है, इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन कैसे आपको देखना है। चलिए पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर देते हैं।
दोस्तों 2024 ITBP सफाई कर्मचारी की बड़ी भर्ती निकलकर आ चुकी है। योग्यता 10वीं पास रखा गया है। ऑल ओवर इंडिया के लिए भर्ती है। वेतन एक महीने में 21,000 से लेकर 50,000 रुपये आपको वेतन मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको अगर 2024 में एक सरकारी नौकरी चाहिए तो बहुत ही अच्छा मौका निकल कर आ गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2024 ITBP सफाई कर्मचारी की तरफ से बड़ी भर्ती निकल कर आ गई। योग्यता 10वीं पास रखा गया। भारत के सभी राज्यों के लोग आवेदन कर सकते हैं, जिसमें बड़ा मौका निकल कर आ गया। इसमें वेतन कितना मिलेगी, आयु सीमा क्या है। अगर आप भी 2024 में ITBP सफाई कर्मचारी की नौकरी आपको चाहिए तो बहुत ही बड़ा मौका निकल कर आ गया है। ऑफिशियल इसका देखिए नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। बताएंगे कैसे आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, फॉर्म कैसे भरना है। ITBP सफाई कर्मचारी भर्ती 2024 अप्लाई ऑनलाइन, इसका ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू कर दिया गया है। यहाँ पे पढ़ सकते हैं, candidate should have 10th pass from any recognise board. जी हाँ दोस्तों, कक्षा 10वीं अगर आपने पास है, चाहे यूपी बोर्ड से चाहे सीबीएसई बोर्ड से, आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे 143 वैकेंसी बताया गया, जिसमें कांस्टेबल, सफाई कर्मचारी और माली पोस्ट की भर्ती निकाली गई है, जिसमें कि आपको आसानी से नौकरी यहाँ पे मिलने वाला है। ऑनलाइन माध्यम से आपको फॉर्म यहाँ पे अप्लाई करना है। Who can apply all over India के कैंडिडेट। आप किसी भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं, चाहे यूपी हो गया, चाहे राजस्थान हो गया, चाहे मध्य प्रदेश हो गया, चाहे बिहार हो गया, चाहे वेस्ट बंगाल हो गया, किसी भी राज्य से वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा मौका है दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी।
यहाँ पे स्टार्टिंग डेट बताया गया कि कब से लेके कब तक आपको फॉर्म भरना है। तो यहाँ पे पढ़ सकते हैं स्टार्टिंग डेट टू अप्लाई 28 जुलाई 2024 से लेकर last date to apply online 26 अगस्त 2024 तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया में आपकी पोस्टिंग हो सकती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने कंप्लीट डिटेल ओपन होकर आ गया है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन पहले ही मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पे कम से कम योग्यता 10वीं पास ही रखा गया है और सैलरी आपको अच्छा खासा मिलने वाला है। एक महीने में आपको यहाँ पे देखिए 21,700 रुपये से लेके 50,000 रुपये तक वेतन मिलेगा। अभी आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी खोल के दिखाने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2024 में आपको एज लिमिट 18 साल से लेके 23 साल तक का रखा गया है, जिसमें कि age relaxation is applicable as per rule, यानी दोस्तों नियम के आधार पे आपको देखिए जो OBC candidate हो गए, इसके साथ SC ST candidate हो गए, उनको अलग से एज यानी आयु में छूट मिलने वाला है। 2024 में जो ITBP सफाई कर्मचारी की वैकेंसी है, इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा उसकी भी जानकारी यहाँ पे दी गई है। तो इस भर्ती के लिए अभ्यर्थियों का चयन फिजिकल टेस्ट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, लिखित परीक्षा, ट्रेड टेस्ट, मेडिकल एग्जामिनेशन के आधार पे किया जाएगा। आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे देखिए आपका एप्लीकेशन फ़ीस बता दिया गया। तो ITBP सफाई कर्मचारी की जो भर्ती है इसमें फॉर्म भरने का फ़ीस कितना लगेगा, तो ITBP सफाई कर्मचारी में सामान्य OBC EWS के वहाँ पे आवेदन शुल्क 100 रुपया रखा गया, जबकि यहाँ पे अनुसूचित जनजाति या फिर अनुसूचित जाति, इसके साथ यहाँ पे सभी महिलाओं को यहाँ पे आवेदन शुल्क निःशुल्क रखा गया। यानी दोस्तों महिलाओं को विशेष तौर से यहाँ पे छूट दिया जा रहा है। फॉर्म भरने का फीस बिल्कुल भी नहीं देना है, फ्री में इसके लिए आवेदन कर सकती हैं महिलाएं। तो ज़रूर इसका फॉर्म भरवाइएगा जो महिला कक्षा 10वीं पास है, सरकारी नौकरी जिनको चाहिए। Job location all over India है, पहले मैंने आपको जानकारी यहाँ पे दे दी। अभी वैकेंसी की डिटेल देखना चाहते हैं तो आपको इस वेबसाइट पे जाके पूरा डिटेल देख लेना। चलिए आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए लिंक दे दिया गया है, जैसे आप इस पर ओके करेंगे यहाँ पे ओपन करने का यहाँ पे ऑप्शन दिखाएगा, डाउनलोड करने का। तो चलिए हम यहाँ से डायरेक्टली ओपन कर लेते हैं। लाइव यहाँ पे ओपन करके आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने देखिए यहाँ पे ITBP का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं Indo Tibet border police force ITBP की तरफ से यहाँ पे जो वैकेंसी निकल कर आ गई है उसका देखिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, जिसमें ट्रेडमैन, बार्बर, सफाई कर्मचारी, गार्डनर जो माली है उसकी वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने पूरा डिटेल ओपन होकर आ गया है। यहाँ पे आप इस चीज़ को पढ़ भी सकते हैं। कांस्टेबल हो गया, इसके साथ सफाई कर्मचारी हो गया, इसके साथ यहाँ पे माली की पोस्ट की वैकेंसी निकाली गई, मेल और फीमेल दोनों लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे देखिए जनरल, SC, ST, OBC, EWS वालों को अलग से छूट मिलेगा। तो कांस्टेबल सफाई कर्मचारी की 101 वैकेंसी है। बार्बर की दोस्तों यहाँ पे देखिए 5 वैकेंसी है, जबकि यहाँ पे माली की 37 वैकेंसी निकल कर आ गई है।
यहाँ पे आप इस चीज़ को देख सकते हैं, आपके सामने पूरा डिटेल ओपन होकर आ गया है। इसके साथ यहाँ पे देखिए पूरी आपके सामने यहाँ पे सैलरी भी बताया गया कि आपको वेतन कितना मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए 21,000 रुपये से लेके 69,000 रुपये पर मंथ आपको वेतन मिलने वाला है। इसके साथ देखिए आपको अलग से भी जो भी छूट दिया जाता है, जैसे कि कैंटीन का सुविधा हो गया, जो भी आपको आर्मी वालों को सुविधा दी जाती है, वो सारी सुविधाएँ आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं। क्योंकि ITBP की भी नौकरी बहुत ही अच्छी नौकरी होती है, इसके लिए लोग इंतजार करते रहते हैं। तो आप इसके लिए आवेदन जरूर करिएगा। यहाँ पर आपका देखिए क्वालिफिकेशन बता दिया गया, पोस्ट वाइज बताया गया कि किस पोस्ट के लिए क्या योग्यता रहेगी। तो यहाँ पे सबसे पहले कांस्टेबल, बार्बर और सफाई कर्मचारी का आपका एज 18 से लेकर 25 के बीच में होना चाहिए। Minimum education qualification and other essential qualification भी बताया गया है। तो यहाँ पे matriculation from a recognise school और इंस्टीट्यूट, यानी कक्षा 10वीं अगर आप पास है तो आप यहाँ पे बार्बर और सफाई कर्मचारी के लिए आवेदन कर सकते हैं, जिसको कि कांस्टेबल पद पे आपको देखिए नौकरी दिया जाएगा। जितना देखिए जो सुविधा कांस्टेबल को मिलती है, जो वेतन कांस्टेबल को मिलती है, सारी आपको सुविधाएँ मिलेंगी। यहाँ पे योग्यता 10वीं पास होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आप इस चीज़ को पढ़ सकते हैं। यहाँ पे candidate will have to pass a particular, यहाँ पे देखो practical departmental list in the profession, यानी दोस्तों जिस भी आप प्रोफेशन में आप आवेदन करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे माली हो गया, सफाई कर्मचारी होगा, तो वहाँ पे आपका एक प्रैक्टिकल टेस्ट लिया जाएगा, उसमें आपको पास बस करना रहेगा, उसमें कोई भी आपको एग्जाम नहीं देना पड़ेगा। इसके साथ यहाँ पे मालिक के लिए, गार्डनर के लिए बताया गया 18 से लेकर 23 साल के बीच में होना चाहिए। यहाँ पे देखिए योग्यता 10वीं पास रखा गया। इसमें देखिए 2 साल का एक्सपीरियंस भी मांगा है, इसके साथ 1 ईयर सर्टिफिकेट भी मांगा है। तो आप इसको देखिए अगर आपके पास 2 साल का सर्टिफिकेट है तभी आवेदन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बार्बर और सफाई कर्मचारी में कोई भी देखिए यहाँ पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है। इसमें देखिए फ्रेशर कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं, जो लोग कक्षा 10वीं पास है वो लोग भी फॉर्म को भर पाएंगे। तो इसका फॉर्म आप जरूर भरिएगा। इसके साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एज लिमिट आपको बता दिया गया है, तो आपका एज जो होना चाहिए देखिए बताया गया है कि जो आपका देखिए एज 26 अगस्त 2024 को जितना आपका एज रहेगा वही आपका एज काउंट किया जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर इस चीज़ को पढ़ सकते हैं, for the post for the constable barber Safai Karmachari 18 से लेकर 25 साल का है, जो कि आपका 26 अगस्त को होना चाहिए। दोस्तों आपका देखिए 18 से कम से कम होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 25 साल होना चाहिए। इसके साथ यहाँ पर आप इस चीज़ को देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए फॉर पोस्ट कांस्टेबल गार्डनर यानी जो माली पोस्ट की भर्ती उसमें 18 से लेकर 23 साल का उम्र होना चाहिए, जो कि आपका एज जो काउंट किया जाएगा 26 अगस्त ही ये भी काउंट किया जाएगा। इसके साथ यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए SC ST OBC NCL EWS वालों को देखिए अपना बताया गया है कि जो भी आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो उसमें देखिए आपको जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट अप्लाई करते समय जो भी आपका देखिए आधार कार्ड के साथ है आपको देखिए SC ST document भी लगाना पड़ेगा, OBC है तो OBC का डॉक्यूमेंट लगाना पड़ेगा, NCL है तो NCL, EWS है तो EWS वाला आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है वो आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा, तभी आपको देखिए उसका क्लेम मिल पाएगा। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। इसके साथ यहाँ पे आप देख लीजिए पूरी जानकारी आपको दी गई है किस तरीके से आपको इसके लिए आवेदन करना है, कितना छूट मिलने वाला है, SC ST वालों को 5 साल का छूट मिलेगा, OBC NCL को 3 साल का छूट मिलेगा, एक्स सर्विसमैन वालों को 3 साल का छूट मिलेगा, एक्स सर्विसमैन OBC वालों को 6 साल का छूट मिलेगा। इसके साथ एक्स सर्विसमैन SC ST वालों को 8 साल का छूट यहाँ पे मिल रहा है और महिलाओं को भी अलग से छूट यहाँ पे मिलने वाला है। जैसे कि आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं, आपके सामने पूरा डिटेल यहाँ पे ओपन होकर आ गया है। इसके साथ यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको और भी डिटेल देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए आपका फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, हाइट कितना रखा गया यहाँ पे मेल और फीमेल के लिए। जैसे कि यहाँ पे पढ़ सकते हैं कांस्टेबल, बार्बर और सफाई कर्मचारी के लिए हाइट रखा गया है। यहाँ पे देखिए लड़कों के लिए 170 सेंटीमीटर जबकि फीमेल लड़कियों के लिए 157 सेंटीमीटर है। और वहीं पे दोस्तों बता दिया गया है कि अलग अलग देखिए यहाँ पे राज्य वाइज बताया गया, जैसे कि यहाँ पे हिमाचल प्रदेश होगा, जम्मू कश्मीर होगा, यूनियन टेरिटरीज होगा, इसके साथ लद्दाख होगा। यहाँ पे 165 सेंटीमीटर लड़कों का हाइट होना चाहिए और लड़कियों को 155 सेंटीमीटर यहाँ पे छूट दिया जा रहा है। इसके साथ यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हैं, आपके सामने यहाँ पे पूरा डिटेल ओपन होकर आ गया कि आपका दोस्तों कितना दौड़ लगाना रहेगा, पूरी आप डिटेल यहाँ से देख सकते हैं। इसके साथ यहाँ पे देखिए पूरी जानकारी आप यहाँ पे ले पाएंगे कि आपको किस तरीके से इसके लिए आवेदन करना है। इसके साथ ही देखिए क्या क्या चीज़ें यहाँ पे होनी चाहिए, तो पूरा डिटेल आप यहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। अगर आप भी इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, उस पर जैसे आप ओके करेंगे तो आपके सामने ये देखिए ITBP constable की भर्ती का डिटेल ओपन होकर आ जाएगा। और यहाँ पे देखिए आप इस वेबसाइट पर भी जाके आवेदन कर सकते हैं, www.govacancy.in। आपको इस वेबसाइट पर जाके पूरी डिटेल ले लेना है। यहाँ पे देखिए डायरेक्टली आपको वैकेंसी डिटेल मिल जाएगा। इसके साथ आप किस राज्य से वीडियो देख रहे हैं नीचे कमेंट करिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा रोजाना गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय।